प्लेज प्लेज आप सदन के नेता ऐसे मत करिये मैंने इतनी वैस्ता देदी प्लेज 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 माने सदर्शिगन नई दिल्ली में जी टॉंटी शिकर समर्न के सपल आयोजन के लिए पूरे देश को बधाई देते हुए मुझे बहुत खुशिये भरिये इस आयोजन की सपलता ने परतेक भारतिये को गरु से भर दिया है इसने वैस्चिक इस्तर पर देश की नेतुत की शमता को एक नया आयाम दिया है मैं इस आयोजन को आम जनों का आयोजन बना देनी की माननी ये प्रधानमंती जी के वीजन की सराना करता हूँ भारत के सभी राज्यों और केंद्र साशित प्रदेशों के 60 शेरों में 200 से अधिक बेटके हुए जो अभूतपूर है दुनिया भर से आये 42 प्रतिनिती मंडलों के साथ G20 नई दिल्ली लीडर समीट अपने आकार भवेता और प्रभाव में अभूतपूर था इससे विश्को भारत की विवित्ता लोगतांतिक शक्ति और प्रतिबा को देखने का अउसर मिला है भारत की G20 की अध्यस्ता समावेशी, आकांशी, कार उन्मुक, निनायक और जन केंदित रही है G20 नेताओं के शिकर सम्मेलन में लिएगे निन्ने परिवर्तन कारी है और ये आने वाले दश्कों में वेश्शिक वैस्ता को नया रूप देने में साइक होंगे मानने प्रधानमंती जी के वीजन और मारदशन में G20 नई दिल्ली लीडर्स समीट घोशना पत्र को सर्व सम्मती से अपनाया गया और सवेद शिल मुद्दों पर भी सब की सम्मती बनी विश्शिस्तर पर ये स्विकार किया गया है कि भारत के नेतत एंउ सक्रिये प्रयासों के कारण विश्शिक उत्तरदशिन के बीश दूरी के पाटने और पूरपश्शिम धूरवी करण को नियंतित करने में सपलता मिली है ये विश्श में भारत के उचे कद और बढ़ती प्रतिष्टा तता इस सरकार द्वारा पिछले नो वर्ष्शों में किये गए कारियों को दर्शाता है मानने प्रधानमंती जी के नेतत में भारत को जो वेश्शिक सद्भावना प्राप्थ हुए ये उसी का प्रमान है मांती और सयम की आवाज है भारत की अध्यक्ष्टा में ग्लोबल साहूत की आवाज को G20 की चर्चा के केंद में लाने में महत्पुन भूमी का निभाई है अपनी अध्यक्ष्टा की शुरुवात में भारत ने जन्वरी 2023 में वायस आप दे ग्लोबल साहूत शिकर संब्लन की मेजबानी की जिसमें 125 देशों के नित्त ने भाग लिया ग्लोबल साहूत के देशों की प्रात्मिक्ताओं और अपेक्षाओं को G20 एजेंडे में शामिल किया गया शिकर संब्लन की घोश्टना में निर्धनता उन्मुलन जलवाय उवित रिंड समंदी समश्चाओं से निमटने खाद्य सुरक्षा, स्वास्त सुरक्षा, डिजिटल बुनियादी धाचे के विकास सईत, विकास सील देशों की हितों से समदित विशेओं को पर्मुक्ता दी गई माने प्रधानमंती जी की पहल के कारण अफ्रीकी संग को G20 के 27 सदश्च के रूप में सिकार करने का एतियासिक निर्णे लिया गया विश्च के शिशनितत को राजगाट पर राश्पिता महात्मा गांधी को सम्मान देते देखना एक अध्भूत दर्ष्ट था उन सभी ने महात्मा गांधी द्वारा प्रति पादित शान्ती और अइंसा के सारभौमिक विचार और वर्तवान समय में इसकी प्रासिंगता को स्विकार किया गया माने प्रतानमंती जी ने सेवं अंतिराष्टी संस्तारों में सुधार करने उसमें समय के नुसार बदलाव लाने का पुरजोर समर्तन किया इस विभाजित विष्व में इस्तिर्ता व्रधी और विकास सुनिशित करने के लिए वास्तिक बवपक्षवाद के लिए ये महत्पुन है माने सदश्गन जी ट्वंटी का डश्टी कोन अर्थ केंदित नो होकर अब व्यापक रुप से मानो केंदित हो गया है सतत विकास लक्षों को साकार करने अंतराश्टिय वित्य संस्तानों में सुधार करने डिजिटल सारजनिक बुनियादी धाचे की इस्तापना करने हरित विकास समझेतों को प्रोसाइद करने महिलाओं के नेतुत के विकास को प्रोसाइद करने डिजिटल स्वास्त पर वेश्चिक पहल करने परविक्स किस्सा की भूमिका को मानिता दिये जाने जैसे विश्यों को प्रातिता गी गई वो सरानी है जी ट्वंटी शिकर संबेलन के प्रमुक परिणानों में अंतराष्टी अर्थवयस्ताओं को अधिक सक्रे करना विकास के लिए अधिक संसादनों की उपलबता परियटन का विस्तार विश्षिस्तर पर कारे के आउसर मोटे अनाज के उत्पादन और उभोग के माद्यम से सुदड़, खाद्य सुरुक्षा, कोशल की कमी और गतीशीलता की समश्षा का समाधान करना ग्लोबल वेल्यू चेन की मेपिंग, MSME की साहिता करना और जेव इधन के लिए प्रतिबदता शामिल है इनका लाप पूरे देश को प्राप्त होगा शिकर संबलन के दोरान भारत मद्य, पूर यूरोप, आर्थिक कोरिडोर और वेश्षिक जेव इधन गडबंदन का शुभारन अत्यंत महत्पुर्ण है इन पहलों से एक कनेक्टेट भईश की नीव रखी गई है जिसमें आगे भी भारत की महत्पुर्ण भूमी का बनी रहेगी प्रयावरन समर्तन के लिए लाइफ समंदी उचिस्त्री सिधानतों को अंगिकर्थ किये जाने और जलवायू समंदी लक्षों को पूरा करने के लिए जलवायू वित और निवेश में बड़े पेमाने पर व्रधी की आउश्रक्ता को विख्षित देशों दारा स्विकार किये जाने से इस शित में भारत का नेत्वत इस्पश्ट रूप से प्रदेश्शित हुआ है साथ साथ स्टार्ट अप पर एक नए G20 की स्तापना के रूप में नई उपलब्दी दर्ज की गई है खादिश रुक्षा के समन्द में डेकन उचिस्तरी पहल भूमी समंदी पहल पर गांदी नगर रोड में परेटन के विशे पर गोवा रोड में नीली और महा सागरिये अर्थ वैस्ता पर चन्ने उच्चिस्तरी पहल और काशी सांस्कतिक पत्थ से आने वाले समय में विश्का मारदशन होगा और हमारे देश गोर्वामिन्त होगे अगले मां हमारी संसत को हमारे G20 अध्यश्ता के क्रम में पारलेमेंट P20 फोरम की मेजबानी करने का सम्मान मिलेगा मैं इस प्रतिशिस सभा के प्रतेक मानिय स्रदश्यों से अनरोद करता हूँ कि वे लोगतंत की जन्नी भारत की भूमी पर पूरे विश्व का स्वागत करने और वसुदेव कुटम कम एक पर्थवी एक परिवार एक भईश के मिशन को आगे बढ़ाने में शामिर हो मुझे विश्वास है ये सभा इस एत्यासी कुपलब्दी पर माननीय प्रधानमंती जी के नित्वत की सराना करने भारत के लोगों को उस्सा बढ़ाने और सभी संगटनों और वेक्तियों की योगदान को सराना करने में मेरा साथ देगी